जय हिंद इस विडियों दो लक्ष्मी और्गनिक लिमिटेट कंपनी के बारे में बात करेंगे यदि आपका इस कंपनी में इंवेश्टमेंट है या आप नया इस कंपनी के सेर को भाई करना चाहते हैं तो आपके लिए पक्का काम की खबर होने वाली है क्योंकि इस कंपनी से उसमें इंवेश्टमेंट करते हैं आप लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है कि कंपनी का पैसा लगाता है तो आपका पैसा डूबने का चांस बहुत कम हो जाता है यह जो कंपनी यह कीमिकल प्रडुक्त बनाने का काम करती है जैसे एथाईल सेटीक अध्य और डिडीप अगर सामना आए तो इस कंपनी शेयर प्राइस में अच्छी उच्छाल देखने को मिल रही है हाई लगा चुका है 628 रुपय का अर्थात इस कंपनी का सेयर प्राइस अधिक्तम यहां तक आया है तो यह मोटा मोटी बात थी कंपनी के बारे में अब हम लोग सीधे उस मुद् प्राइस तक जा सकता है समझे अभी इस कंपनी का सेयर प्राइस है 447 रुपया और इसने दिया है 535 रुपया अल्थात इससे अब मार्केट में पोजेटिव सेगमेंट की तरह लिया जाएगा जब भी कोई बड़ी कंपनी किसी दूसरे कंपनी के लिए टार्गेट फिक्स करते हैं तो इसे मार्केट में पोजेटिव सेगमेंट की तरह लिया जाता है ऐसा माना जाता है कि यह कंपनी सोच रखती है तो जो इसके शोल्डर भी होंगे वह भी कंपनी के बारे में सोचनगे वसके ऑचार को पाई करने क्लिए उस फाहित होंगे तो यहां तक आबात सम को इसको पूरा बांट करने नहीं होता है एकवायर करने का मतलब होता है उसकी कुछ सेयर्स अच्छी खास इस के अब कंपणी तो 2050 तो करदी की नहीं हम लोग के जैस्ता यह कंपनिया कुछ लाख में शेयर खरीती है देखिए यह कंपनी 15 लाख 12,000 सेयर्स खरीतने जा रही है एमेट संराइज सेविन प्राइबेट लिमिटेट कंपनी के और यह 15 लाख 12,000 सेयर्स होते हैं तो दो भी कलप हैं या तो अपने ही कंपनी में चोकलेट बनाने लगे या किसी चोकलेट बनाने वाली कंपनी को खरीद ले तो अपने कंपनी में चोकलेट नहीं बना सकती है क्योंको उसका बिसकुट बनाने का फैक्टरी है तो उसमें चोकलेट कैसे बनाएगी दूसरा कि नई कंपनी को तो निकालर दिक के खाय करें लगभख 50 प्रेश्श forward slash भाइट करके उस प्रमोटर बन जातीए, तो शमानेते यहां भी यह जो लक्ष्मी और इनिकमपनी नहीं करने प्रश्मी और्गेनिक कंपनी है इस कंपनी की पैरेंट कंपनी बन गई वैसे तो आप अब तक समझ गया होंगे कि कोई भी कंपनी किसी कंपनी को एक्वाइर क्यूं करते लेकिन इसके पीछे जो तीन प्रमुख रेजने वह आप समझे जब कोई कंपनी अपने बिजनेस को ए इसका एक फाइदा यह भी होता है कंपनी का जो कॉंसुल डेटेट रिभीनु होता वह बढ़ जाता है क्यूंगि पहले कंपनी पास एक बिजनेस था अब बहुत सारे बिजनेस हो गये हैं तो सबका रिभीनु जोड़कर डाटा प्रेस किया जाता उसको कंपनीयों को अन्ने बात शुक्रिया